स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल गो टू Success में। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे ईवीएस के बारे में। ईवीएस का ये हमारा ऑनगोइंग पार्ट है। इससे पहले हमने काफ़ी वीडियोस में ईवीएस के कंसेप्ट को लिया है, जिसमें कि मोस्टली जो क्वेश्चंस अभी तक प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम्स में बने हैं या पूछे जाते हैं, उन सभी से रिलेटेड हमने यहाँ पर कंसेप्ट्स लिए हैं। और आगे आने वाले वीडियोस में जैसे ही हमारे ये टॉपिक्स ख़त्म होंगे, उनके हम प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन के बारे में भी डिस्कस करेंगे। इसके साथ जो प्रैक्टिस सेशन है वो भी हम यहाँ पर लेंगे और मॉक टेस्ट यहाँ पर होंगे, लेकिन जैसे ही हमारा ये कोर्स कंप्लीट होगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही कंप्लीट कोर्स के बारे में जानने के लिए, कंप्लीट कोर्स में क्वेश्चंस के साथ जो सॉल्यूशन है इनके साथ जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। बात करेंगे Carbohydrates. तो सबसे पहले इसके नाम से ही जैसे थोड़ा सा लगता है कि कार्बोहाइड्रेट, पता नहीं कितना टफ होगा ये, लेकिन नहीं, बिल्कुल इजी है। बिल्कुल हम इजीली इसको समझने की कोशिश करेंगे। जैसे कि आपको स्टार्टिंग से ही मैं ये चीज़ बताती आ रही हूँ कि Carbohydrates जैसे काफ़ी बड़ा वर्ड है ये, तो इसको हम टुकड़ों में तोड़ेंगे और इसका जो मीनिंग है वो अपने आप ही हमें देखने को मिलेगा। Carbohydrates, तो ये यहाँ पर दो वर्ड्स बने हैं, पहला तो हुआ कार्बो, दूसरा हुआ हाइड्रेट्स। कार्बो का मतलब है कार्बन और हाइड्रोजन, इसमें मॉलिक्यूल्स देखने को मिलते हैं कार्बन और हाइड्रोजन के, तो इस तरह से ये Carbohydrates बनता है। फिर बात करते हैं carbohydrates provide energy for the body. अब ये जो Carbohydrates हैं ये हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, मतलब कि एनर्जी सप्लायर की तरह हम इसे जान सकते हैं। Children and people who do physical labour need lots of carbohydrates. अब ऐसे बच्चे या ऐसे पीपल जो काफ़ी ज़्यादा फिजिकल लेबर करते हैं, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा काम करते हैं, उन्हें Carbohydrates की सबसे ज़्यादा ज़रूरत देखने को मिलती है। क्यों देखने को मिलती है? क्योंकि Carbohydrates क्या करती हैं, बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करवाती हैं। फिर बात करें cereals such as rice, wheat and maize are rich in carbohydrates. तो ये जो सीरियल्स जिसमें कि राइस आ गए, वीट आ गई, मेज़ आ गई, इनमें काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा देखने को मिलती है। फिर बात करें शुगर की, sugar and things containing sugar, sugar हो गई या शुगर ऐसी चीज़ें जिनमें शुगर पाई जाती है, जैसे कि पोटैटो हो गए, बीन्स हो गई, बनानास हो गई, इनमें भी कार्बोहाइड्रेट की अमाउंट सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि ये जो पोटैटो है इनमें तो वैसे मोस्टली स्टार्च ही होता है, बोलने का मतलब है Carbohydrates ही होते हैं। फिर बात करें फ्रूट्स की, कौन-कौन से फ्रूट्स हैं? एप्पल हो गया, बनाना, ग्रेप्स। Then vegetable की बात करें पोटैटो एंड पंपकिन। फिर मिल्क, मिल्क में आ गए हमारे मिल्क प्रोडक्ट्स, जो भी हम लेते हैं मिल्क प्रोडक्ट्स, जैसे कर्ड हो गया, घी हो गया, मक्खन हो गया, ठीक है, लस्सी हो गई, ये सब क्या हैं? ये जो भी हैं ये मिल्क प्रोडक्ट्स क्या हैं? ये सोर्स हैं Carbohydrates का। तो इस तरह से आज के इस सेशन में हमने बात की है, हमें यहाँ पर यही चीज़ याद रखनी है जो कि एग्जाम में भी पहले पूछी गई है कि Carbohydrates क्या हैं। ये एक एनर्जी सोर्स हैं हमारी बॉडी के लिए, ठीक है। दूसरी बात ये आती है कि अगर ये एनर्जी सोर्स हैं बॉडी के लिए तो फिर तो ये इंस्टेंटली एनर्जी का स्रोत माननी चाहिए, मतलब इन्हें माना जाना चाहिए, बिल्कुल सही है। जैसे आपने सुना भी होगा क्वेश्चन ये एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है कि कौन सा प्रोडक्ट है, कौन सा ऐसा, मतलब हम बोल सकते हैं कि कौन सी ऐसी प्रोडक्ट है जिसमें कि सबसे ज़्यादा एनर्जी और इंस्टेंट एनर्जी की तरह उसे यूज़ किया जाता है, तो वो है Carbohydrates, ठीक है। Carbohydrates का यूज़ किया जाता है इंस्टेंट एनर्जी के लिए, और जो एथलीट्स हमारे होते हैं या हमारे स्पोर्ट्स में जो भी पर्सन्स होते हैं उन्हें कार्बोहाइड्रेट का यूज़ करवाया जाता है। अगर आपने देखा हो जब भी जैसे कोई मैच होता है तो वहाँ पर जो ड्रिंक होती है उन स्पोर्ट्स में जहाँ पर जो एथलीट्स होते हैं, जो पर्सन्स होते हैं, जो प्लेयर्स होते हैं, उन्हें उस ड्रिंक का यूज़ करने के लिए दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पर Carbohydrates होते हैं उनमें और वो इंस्टेंट एनर्जी का काम करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आज के इस सेशन में हमने बात की है Carbohydrates के बारे में। उम्मीद करूँगी जो भी आज हमने यहाँ पर देखा है, जो भी हमने कंसेप्ट्स यहाँ पर लिए हैं, दोबारा से बता दूं जो भी यहाँ पर चीज़ें हाईलाइट की हुई हैं ये हमें पता होनी चाहिए, यही एग्जाम में क्वेश्चन बनकर अराइज की जाती हैं, ठीक है। So thank you so much.